नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिशे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहद ही महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ आपका सिर दर्द कहीं माईग्रेन तो नहीं है आये जानते हैं इसके कारणों को और माईग्रेन को ठीक करने के लिए राम बाण घरेलू इलाजों के बारे में सिर दर्द का रोग अर्ध कपारी या फिर माईग्रेन एक बड़ी ही आमसी बीमारी है कई लोग माईग्रेन से हपते में एक या दो बार जरूर जूजते हैं इसके रोगी वे होते हैं जिनके घरों में यह बीमारी सालों से चली आ रही हो माईग्रेन का दर्द बड़ा ही तेज होता है जिसमें सिर के एक ही और तेज दर्द होने लगता है यह दर्द कई अन्य बिमारियों को भी नियोता देता है जैसे चक्कर, उल्टी और ठकान समय के साथ चिकेट सा जगत ने काफी तरक्की कर ली है लेकिन एक स्वास्थे समस्या है जिसका सठिक इलाज अभी तक सामने नहीं आ पाया है और वो है माईग्रेन इस बिमारी का इलाज अभी तक एक रहस्य ही बना हुआ है माईग्रेन क्या है और आखिर क्यों लोग इस बिमारी से परेशान होते हैं इस सवाल का जबाब अभी तक नहीं मिल पाया है दरसल माइग्रेन सिर्दर्द का ही एक प्रकार है जो ना सिर्फ लोगों के स्वास्थ और कारिय शम्ता पर असर डालता है बल्कि यह उनके सामाजिक जीवन को भी बुरी तरह से प्रभावित करता है माइग्रेन के दर्द को ठीक करने के कई तरीके हैं जैसे दवाईयां या फिर कुछ खादे पदार्थ क्या आप जानते हैं कि ऐसे कई फूर्स हैं जिन्हें खाकर आप माइग्रेन के दर्द से तुरंत ही छुटकारा पा सकते हैं यदि आपको हर समय दवाईयों पर जिन्दा नहीं रहना है तो अब खादे पदार्थ खा करके अपने जीवन की रक्षा करें इन्हें खाने के अलावा थोड़ा आराम करना भी आवश्यक होता है वैसे तो सिर्दर्द एक समानिय सी बीमारी है जो जल्द ही ठीक हो जाता है ल माईग्रेन से होने वाले दर्द की रोक ठाम के लिए कुछ घरेलून उसके हम आपको बता रहे हैं हरी पत्तेदार सबजियां इन सबजियों में मैगनीश्यम अधिक होता है यह रासायन माईग्रेन के दर्द को तुरंत गायब कर देगा साबूत आनाज समुद्री जीव ग कोफी पीने से वह गयाब हो जाता है तो माईग्रेन अटेक आने पर भी कोफी का सेवन जरूर करना चाहिए अधरक आईरवेद के अनुसार अधरक आपके सिर को यानि की सिर के दर्द को ठीक कर सकता है भोजन बनाते वक्त उसमें थोड़ा सा अधरक मिला दें और फिर करने के लिए रात की निद अच्छी तरह से लें ताकि आप अच्छा महसूस कर सकें जिहां कुशिश करें कि हर दिन सोने और उठने का एक नियमित समय हो जो लोग अनियमित तरीके से सोते हैं या फिर जिनके ऑफिस की ड्यूटी हमेशा बदलती रहती है उन्हें इस प्रक को ठंडे पानी से की गई इस तरह की मालिश से भी आराम मिलता है इसके लिए आप बर्फ के टुकड़ों का उपयोग भी कर सकते हैं कपूर को घी में मिला करके सर पर हलके हाथों से मालिश करें मखन में मिश्री मिला करके सेवन करें आपको लाव होगा निम्बू का छिल का पीस करके उसका लेप माथे पर लगाने से माइग्रेन ठीक होता है अधिक आप लाव इठाना चाहते हैं तो पानी का सेवन उचित मात्रा में हर रोज जरूर करें और अपनी दिन्चरिया को नियमित जरूर कर लें यानि कि आपके सूने का एक सही समय हो जगने का सही समय हो मौर्निंग वॉक करें ताकि आप स्वास्थ रह सकें जहां दोस्तों तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी का साथ जुड़ेंगे और ब्यादी महतों पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों झाल